तो फ्रेंड्स, हमने अपनी कंपनी तैयार कर ली है, बन गई है, सभी फीचर्स को अनेबल कर लिया है। It is time to create the accounting masters. यहाँ पर आप एक लिस्ट देख रहे हैं, यहाँ पर सभी ग्रुप्स और लेजर्स जो कि एक बिजनेस में रिक्वायर्ड होते हैं वो मैंने यहाँ पर, अ, उनको तैयार कर लिया है और उनके बारे में पूरा लिख भी दिया है शॉर्ट में, जिससे कि आप उसको अंडरस्टैंड कर सकें कि कौन सा लेजर किस नेचर का लेजर किस ग्रुप के अंडर में जाना चाहिए। मैं वन बाय वन इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ, फिर इन्हीं लेजर्स और ग्रुप्स को हम अपने, अ, कंपनी के अंदर में tally prime में क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहला होता है ब्रांच एंड डिवीजन्स। अगर आपकी कंपनी के ब्रांच और डिवीजन्स हैं किसी दूसरी स्टेट में तो उसके लिए आपको अलग कंपनी बनानी है, क्योंकि टैली ये फीचर प्रोवाइड नहीं करती है कि आप एक ही कंपनी के अंदर में दो या तीन स्टेट्स की जीएसटी रिटर्न को प्रिपेयर कर सकें। उसके लिए आपको अलग कंपनी क्रिएट करनी पड़ेगी। टैली के अंदर में आप अनलिमिटेड कंपनीज क्रिएट कर सकते हैं, चाहे एजुकेशनल वर्जन हो, चाहे आपने ओरिजिनल सीरियल नंबर बाय किया हो, लाइसेंस वर्जन हो। तो सभी की आप अलग से करेंगे और ब्रांच और, अ, जैसे डिफरेंट ब्रांच की accounting होती है उस तरह से इनको मेंटेन करेंगे। कैपिटल अकाउंट्स आप समझते हैं, जो भी कंपनी में पैसा लगते हैं स्टार्टिंग में एज ए कैपिटल, वो सारा कैपिटल अकाउंट ग्रुप के अंदर में आता है। रिजर्व और सरप्लस, एवरी ईयर हर एक बिजनेस अपना कुछ अमाउंट आगे फर्दर इन्वेस्टमेंट या फिर कंपनी की ग्रोथ के लिए कुछ बड़ी मशीनरी लेनी है या आपको कहीं एक्सपेंशन करना है, उसके लिए अपने कुछ प्रॉफिट्स में से कुछ रिजर्व्स को बचा के रखती है, वो सभी यहाँ पर आएंगे। Then current assets, current assets के अंदर में काफ़ी सारे सब ग्रुप्स होते हैं, जैसे कि bank accounts, cash in hand, deposit. So one by one हम बात करते हैं। जितने भी बैंक अकाउंट्स होंगे और जिनका डेबिट बैलेंस होगा, जैसे कि सेविंग अकाउंट है, करंट अकाउंट है या फिर शॉर्ट टर्म डिपॉजिट्स है, वो सारे के सारे यहाँ पर आएंगे। कैश ऑलरेडी लेजर इसमें बना हुआ होता है, लेकिन आप एनी नंबर ऑफ लेजर्स बना सकते हैं। अगर आप पेटी कैश भी मेंटेन करते हैं तो, अ, अपने जनरल छोटे मोटे एक्सपेंसेस के लिए, तो वो भी आप यहाँ पर मेंटेन कर सकते हैं। नेक्स्ट है डिपॉजिट्स। कोई भी लॉन्ग टर्म डिपॉजिट्स होगा, जैसे कि फिक्स्ड डिपॉजिट्स होता है, या फिर हम जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन लेते हैं तो वहाँ पर कुछ डिपॉजिट्स करते हैं, वो यहाँ पर आएंगे। और रेंट के लिए अगर हम कुछ सिक्योरिटी डिपॉजिट, डिपॉजिट देते हैं तो उसका लेजर भी आप यहाँ पर बनाकर उसमें डाल सकते हैं। लोन्स एंड एडवांसेस, अगर वो नॉन ट्रेडिंग नेचर का है, लोन एंड, अ, एडवांस जो आप किसी को दे रहे हैं, जैसे अपने एम्प्लॉयज़ को देते हैं, अगर आपने ट्रेडिंग के हिसाब से दिया हुआ है, मतलब अपने बिजनेस के नेचर के हिसाब को कोई भी दिया हुआ है, तो वो तो डिपॉजिट्स में आएगा। यहाँ पर कोई भी लोन एंड एडवांसेस आपने अगर दिया हुआ है तो वो यहाँ पर आएगा, जैसे कि अपने एम्प्लॉयज़ को देते हैं।
स्टॉक्स इन हैंड वो यहाँ पर आएंगे। सन्ड्री डेटर्स का एक ही ग्रुप आपको मिलेगा, लेकिन यहाँ पर जो मैंने ग्रुपिंग की हुई है वो बेटर एमआईएस के लिए की हुई है। चलिए इसको मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। हमने यहाँ पर रीजन वाइज अपने कस्टमर्स के ग्रुप्स बना लिए हैं और जो भी कस्टमर उस पर्टिकुलर रीजन से बिलोंग करेगा उसको इस अंडर, इस ग्रुप के अंडर में रखना है, क्योंकि जब हम आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट निकालेंगे और हमसे अगर पूछा जाएगा कि नॉर्दर्न रीजन के कितने हैं या सदर्न रीजन के कितने हैं, तो आप आसानी से उस ग्रुप के अंडर में जितने भी कस्टमर्स होंगे उनकी आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट को दे सकते हैं। तो ये एमआईएस या आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट बनाने के बहुत अच्छे काम आता है। ये ज़रूरी नहीं है आप रीजन या एरिया के हिसाब से करें, आप प्रोडक्ट के हिसाब से भी कर सकते हैं। डिपेंड्स कि आपका बिजनेस किस नेचर का है और किस तरह की ट्रांजेक्शन्स होती हैं, तो इसके लिए आप फर्दर ग्रुपिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट है करंट लाइबिलिटीज़, ये मेन ग्रुप है, और duties and taxes, provision, sundry creditors, ये सब ग्रुप्स हैं। ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस, जितने भी टैक्सेस होते हैं, लाइबिलिटी होती हैं, वो सभी इस ग्रुप्स के अंडर में आएंगी। इसके अंदर में हम फर्दर ग्रुप्स बना लेंगे, जैसे कि यहाँ पर हमने बनाया है GST, goods and services tax. इसके अंदर में फिर से हमने सब ग्रुप बना लिए, जीएसटी इनपुट और जीएसटी आउटपुट। उनके अंदर में हम रिलेटेड जो जीएल्स हैं वो हम बनाएंगे सारे के सारे। देन प्रोविजंस, जो भी आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटीज से रिलेटेड प्रोविजंस हम बनाते हैं वो सभी इसके अंदर में आएंगे। जैसे प्रोविज़न फॉर taxation बनाते हैं, डेप्रिसिएशन बनाते हैं, बैड डेट्स बनाते हैं, वो सारे के सारे यहाँ पर बनाएंगे। जैसे हमने ग्रुपिंग सन्ड्री क्रेडिटर्स में की थी, कस्टमर्स के लिए की थी, ऐसे ही हम जितने भी हमारे सप्लायर्स या सर्विस प्रोवाइडर होते हैं उनकी ग्रुपिंग भी हम कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने उनका जो स्टेटस है कि वो लोकल है, सेंट्रल है या फिर इम्पोर्टेड सप्लायर्स हैं, उसकी ग्रुपिंग की है। और ये जो लेजर्स हैं वो मैंने बनाए हैं सन्ड्री क्रेडिटर्स लोकल वन टू थ्री इस तरह से। डायरेक्ट एक्सपेंसेस, जो भी मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेडिंग से रिलेटेड परचेज हमारी होती है वो सारी की सारी डायरेक्ट एक्सपेंस में आती है। यहाँ पर रेंट है फैक्ट्री का, वेजेस और सैलरी, ये सभी जो भी है, कैरेज इनवर्ड है, इंपोर्ट ड्यूटी के जो भी परचेज के ऊपर लगती है, वो सभी डायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं, वो सारे के सारे वहाँ पर आएंगे। इसके बाद में डायरेक्ट इनकम्स, जो भी ट्रेड इनकम होती है वो सारी की सारी यहाँ पर आएगी। देन फिक्स एसेट्स को भी हम फर्दर ग्रुपिंग कर सकते हैं, जैसे land and building, furniture and fixture, machinery and tool etcetera. उसके बाद इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के ग्रुप्स हैं, जैसे कि office and administration related expenses हैं, वो सारे के सारे ये होते हैं। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड ये सारे होते हैं। Financial expenses, miscellaneous expenses, देन इनडायरेक्ट इनकम्स, ये अलग से एक ग्रुप है। जो भी इनडायरेक्ट एक्सपेंस होते हैं, जो हमारे ट्रेड से नेचर, जो भी ट्रेड के नेचर के नहीं होते हैं, वो सारे के सारी इनकम्स हैं वो यहाँ पर आएगी। जैसे कि इंटरेस्ट रिसीव्ड, हम बैंक में हमारा खाता होता है या फिक्स्ड डिपॉजिट होता है, उससे जो भी हमें इनकम मिलती है वो हमारी ट्रेडिंग नहीं है, वो हमारा बिजनेस का इनकम नहीं है, लेकिन हमारे पास में कुछ फंड बचा हुआ था तो उसका हमने एक इनकम जनरेट कर लिया, तो उसकी अलग से हमें एक ग्रुपिंग बना लेते हैं जिससे कि हमें पता चले कि इनडायरेक्ट इनकम कितना हुआ। अगर कोई इन्वेस्टमेंट किया हुआ है ग्रुप के फंड से, कंपनी के फंड से, जैसे कि इन्वेस्टमेंट इन शेयर्स अगर गवर्नमेंट बॉन्ड्स में किया हुआ है या फिर लॉन्ग टर्म फिक्स्ड डिपॉजिट किया हुआ है, वो सभी यहाँ पर आएंगे। लोन्स और liabilities long term borrowed by the company, अगर आपके पास में ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी है उससे रिलेटेड जो भी लेजर्स होंगे वो यहाँ पर आएंगे। कुछ सिक्योर्ड लोन अगर लिया हुआ है वो यहाँ पर आएगा, अनसिक्योर्ड लोन भी यहाँ पर आएगा। मिसलेनियस एसेट्स, दोस्तों जब हम नया बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो कुछ ऐसे एक्सपेंसेस होते हैं जो हमें पहले करने होते हैं कंपनी फॉर्म करने से पहले। कुछ रिसर्च करनी होती है, प्रोडक्ट रिसर्च करनी होती है, मार्केट रिसर्च करनी होती है, लीगल कुछ फी पेमेंट्स होती हैं जो कि नंबर ऑफ़ पीरियड्स, मतलब वो एक साल के लिए नहीं होती हैं, काफ़ी टाइम के लिए होती हैं, तो उनको हम यहाँ पर डाल सकते हैं और इनकम टैक्स के हिसाब से या कंपनी एक्ट के हिसाब से उनको फर्दर कितना हम क्लेम कर सकते हैं एवरी ईयर, वो यहाँ से हम फिर धीरे धीरे डेबिट कर सकते हैं। प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस होते हैं, जैसे ये एक एग्जांपल है। और परचेज अकाउंट्स, परचेज के अंदर में भी आप फर्दर ग्रुपिंग कर सकते हैं कि लोकल है, सेंट्रल है, अनरजिस्टर्ड डीलर से है या इम्पोर्टेड है, वो भी आप लेजर बना सकते हैं। सेल्स के भी आप प्रोडक्ट के हिसाब से भी बना सकते हैं और उनकी किस तरह की सेल है उस हिसाब से बना सकते हैं, जैसे कि लोकल, सेंट्रल, एक्सपोर्ट और डायरेक्ट आप बी टू सी अगर कर रहे हैं तो। और सस्पेंस अकाउंट, अगर हमें समटाइम्स पता नहीं चलता है कि कौन सा एक एंट्री है लेकिन हमें पता नहीं है कि किससे रिसीव हुई है, लेकिन हमको मंथ एंड क्लोजिंग करना है, जैसे बैंक्स में हमें पैसे रिसीव हो गए तो बैंक को तो डेबिट करना पड़ेगा, लेकिन हमें पता नहीं है कि क्रेडिट किस कस्टमर को किया जाए। उस कारण उस पर्टिकुलर मंथ की क्लोजिंग के लिए हम लोग बैंक को तो टैली कर लेते हैं लेकिन उसको सस्पेंस अकाउंट में डाल देते हैं। लेटर ऑन जब हमें पता चलता है तो उस एंट्री को रिवर्स करके एक नई एंट्री डाल देते हैं कि एग्जैक्ट किस कस्टमर से थी। तो इस तरह की कोई भी एंट्री होती है तो वो सस्पेंस अकाउंट में डाली जाती है। Profit and loss account automatically बना होता है, ये हमें बनाने की ज़रूरत नहीं होती है। इसमें कोई भी एंट्री करने की भी ज़रूरत नहीं होती है। यहाँ पर जो भी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से जो भी बैलेंस आता है, लॉस है या प्रॉफिट है, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर रिफ्लेक्ट होता रहता है, जो कि बैलेंस शीट में भी रिफ्लेक्ट होता है ऑटोमेटिकली। तो डियर फ्रेंड, इसको डाउनलोड करने के बाद में आप फर्दर स्टडी कर सकते हैं। अगर आपकी कुछ क्वेरी होती है इसमें, इससे रिलेटेड, तो आप मेरे से कमेंट करके या फिर ईमेल करके भी पूछ सकते हैं। मैं उसकी रिप्लाई करने का पूरा पूरा कोशिश करूँगा जल्द से जल्द।